हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में Bra का कटिंग और स्टिचिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो इस वीडियो को देख के आप अपने लिए किसी भी साइज़ का Bra बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है चौकोर में और इसका जो मेजरमेंट रहेगा, जो भी आपका बस्ट साइज़ होता है उसका हाफ आपको लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर छत्तीस साइज़ का बना रही हूँ तो छत्तीस का आधा होगा अठारह इंच और अठारह इंच का मैंने लंबाई और चौड़ाई में एक चौकोर कपड़ा लिया है। देखिए इस तरह से। तो अठारह इंच मैंने यहाँ से लिया है और अठारह इंच अठारह इंच का लंबाई चौड़ाई में ये फैब्रिक का पीस लिया हुआ है। जैसे कि आप चालीस साइज़ का बना रहे हैं तो चालीस का आधा आपको लेना है बीस इंच। और अगर आप देखिए छोटे साइज़ में बना रहे हैं, जैसे कि तीस साइज़ तीस चेस्ट साइज़ का बना रहे हैं तो उसका आधा लेंगे आप पंद्रह इंच। इस तरह से आपको कपड़े की लंबाई और चौड़ाई लेनी है। तो चौकोर पीस मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, छत्तीस का मैं छत्तीस साइज़ का बना रही हूँ। छत्तीस का हाफ लेंगे अठारह इंच। अठारह इंच लंबाई चौड़ाई में है। कपड़े को आपको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद देखिए अच्छे से पहले आपको इसे फोल्ड करना है और ऊपर के साइड से आपको मेजरमेंट लेना है। तो यहाँ पर देखिए आएगा नौ इंच। नौ इंच पे आपको मार्किंग कर लेनी है। इस तरह से गोलाई में आपको पूरा मार्क कर लेना है नौ इंच पे। पूरा कॉर्नर तक मिलाने के बाद इस तरह से आपको लाइन को मिलाते जाना है। अच्छे से गोलाई में आपको मार्किंग कर लेनी है। गोलाई में मार्किंग करते हुए नीचे से मैंने इसे कट कर दिया है। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक सर्कल पीस आ गया है इस तरह से। अब इसे फोल्ड करना है आपको अच्छे से। दोनों तरफ से बराबर करते हुए फोल्ड करेंगे और बीच में से इसे कट कर लेंगे। ये देखिए बीच में से हमने इसे कट कर लेना है तो दो पीस हमारे पास आ जाएंगे दोनों साइड के लिए। ये देखिए दोनों साइड का कप साइज का पैटर्न हमारे पास आ जाएगा। अब देखिए दोनों पैटर्न्स को हमने फोल्ड करना है इस तरह से। ये दोनों पैटर्न हो गए, इसे फोल्ड करेंगे और ये एक के ऊपर एक ओवरलैप होकर इसके ऊपर आ जाएगा। अब देखिए इसका कटिंग करना है हमें आगे का जो डॉट रहेगा उसके लिए। तो सबसे पहले हमें इसे इस तरह से फोल्ड कर लेना है। उसके बाद बीच में से हाफ इंच का मार्किंग करना है। हाफ इंच आपको विड्थ में लेना है और लेंथ में लेना है आपको थ्री इंच। ये आप सभी साइज़ के लिए लगा सकते हैं इसी तरीके से डॉट की मार्किंग। आधा इंच विड्थ में लेना है और तीन इंच आपको लेना है लेंथ में। इसे मार्क कर लेने के बाद ये पैटर्न आपको कट कर लेना है। तो इसे मैंने कट कर लिया है।
ये देखिए, कट करने के बाद हमने दूसरे पैटर्न को लेना है और दूसरे पैटर्न को भी इसी तरह से मार्क करके कट कर लेना है। दूसरे पैटर्न को भी इसके ऊपर हमें रख लेना है दोनों तरफ से बराबर करते हुए और डॉट की जो मार्किंग है इसे कट कर लेना है। तो देखिए दोनों तरफ के डॉट हमने कटिंग कर लिए हैं। अब आपको इसका स्टिचिंग करना है। तो स्टिचिंग के लिए आपको इस तरह से इसे रखना है, ये देखिए, और दोनों तरफ सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर सिलाई लगाएंगे देखिए इस तरह से। एक तरफ के पैटर्न पे मैंने सिलाई लगा दी है, अब दूसरी तरफ के पैटर्न पे भी आपको सिलाई लगा देनी है। दोनों तरफ की डॉट लगा दी है। अब इसे पलट करके सीधा कर लेंगे। तो देखिए जो मार्जिन वाला पार्ट है वो अंदर चला जाएगा और ये पैटर्न इस तरीके से आ जाएगा। एक पैटर्न रेडी करने के बाद हमने दूसरा वाला पैटर्न भी इसी तरह से डॉट लगाकर तैयार कर लेना है। तो देखिए दोनों पैटर्न मेरे रेडी हो गए हैं और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये देखिए इसके ऊपर लगाने के लिए स्ट्रैप रेडी करनी है। इसके लिए मैंने पट्टी ली हुई है। पट्टी की चौड़ाई रखेंगे दो इंच। ये स्ट्रैप आप सभी साइज़ के लिए कटिंग कर सकते हैं इसी तरीके से। चौड़ाई दो इंच लेनी है और लंबाई में लेना है आपको सत्रह इंच। सेवन सेवनटीन इंच इसकी लेंथ है और विड्थ है टू इंच। पट्टी को क्या करना है आपको फोल्ड करके तैयार कर लेना है। ये देखिए इसके अंदर हमें इलास्टिक ऐड करना है तो इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। पौना एक इंच इसकी चौड़ाई रहनी चाहिए पट्टी की। मैंने यहाँ पर पट्टी को सिलाई लगा दी है, दोनों पट्टी साथ में सिल ली है और इसके बाद आपको इसे सेफ्टी पिन की मदद से पलट करके सीधा करना है। दोनों पट्टी को पलट करके सीधा कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने पट्टी को पलट करके सीधा कर लिया है। देखिए मैंने यहाँ पर इलास्टिक लिया हुआ है, बिल्कुल पतला वाला इलास्टिक है ये, आधा इंच से भी कम। और इस इलास्टिक की जो लेंथ रखनी है, लेंथ आपको लेनी है चौदह इंच, फोर्टीन इंच मैंने इसकी लेंथ रखी हुई है। और यहाँ पर देखिए हमें इलास्टिक को इसके अंदर ऐड करना है, तो इस पट्टी के अंदर इलास्टिक को इस तरह से डाल लेंगे सेफ्टी पिन की मदद से।
ये देखिए, सेफ्टी पिन की मदद से मैंने इलास्टिक को इसके अंदर ऐड कर दिया है। इलास्टिक डालने के बाद दोनों तरफ से आपको इसे सिलाई लगा करके अच्छे से पक्का कर लेना है। इस तरह से दोनों तरफ सिलाई लगाने के बाद थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे इसे और बीच में एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, पट्टी को खींचते हुए आपको इस तरह से एक सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर ऊपर की एक स्ट्रैप रेडी कर ली है। इसी तरीके से आपको दूसरी वाली स्ट्रैप भी रेडी कर लेनी है। तो देखिए, अब हमें इसे ऐड कैसे करना है इसके अंदर हम पैटर्न को, दोनों साइड का जो पैटर्न है इसे उल्टा करके रखना है और जो बंद वाला हिस्सा है वहाँ पर आपको इसे रखना है नीचे की तरफ से। ये देखिए, पट्टी को आपको नीचे की तरफ रखना है बिल्कुल यहाँ पर, और इस तरीके से आपको पूरा नीचे तक इसे सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर हम पक्का कर लेंगे सिलाई को। आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इस तरह से आपको सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद हम इसे पलट करके सीधा कर लेंगे। ये देखिए, इसे पलट करके सीधा कर लेना है आपको इस तरह से। और दूसरे वाले पैटर्न पे भी हम इलास्टिक लगा लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर दोनों तरफ इलास्टिक लगा लिया है। अब इसके ऊपर हमें ओवरलैप कर देना है इस पैटर्न को और सिलाई लगा देनी है। तो देखिए, चौड़ाई में आपको एक इंच ओवरलैप करना है, इसे ज़्यादा नहीं करना है। एक इंच ओवरलैप करेंगे और इस तरह से सिलाई लगा करके इसे पक्का कर लेंगे। थोड़ा सा सिलाई आपको ऊपर तक भी ले आना है। इसके नीचे हमने बेल्ट अटैच करना है। तो यहाँ पर देखिए, बेल्ट जो कटिंग किया हुआ है इसकी चौड़ाई है तीन इंच की और देखिए यहाँ पर लंबाई है तीन इंच की और ये चौड़ाई में है बत्तीस इंच। तो ये आपको अपनी कमर के हिसाब से लेना है। यहाँ पर मैंने बत्तीस इंच लिया हुआ है और विड्थ में तीन इंच लेना है। इसके अंदर हम ऐड करेंगे आधा इंच वाला इलास्टिक। ये इलास्टिक भी आपको सॉफ्ट लेना है। और इलास्टिक निकालने का जो तरीका है, देखिए जैसे बत्तीस इंच कमर है, बत्तीस का आपको चौथा भाग कर लेना है और इसमें से एक भाग आपको कम कर देना है, तो आपको इलास्टिक का साइज़ मिल जाएगा। बत्तीस में से एक भाग हम देखिए यहाँ पर चार भाग किए हुए मैंने इंच टेप के, उसमें से एक भाग करने कम करने के बाद मुझे चौबीस इंच का मेजरमेंट यहाँ पर मिला है। तो इस तरीके से सभी साइज़ का आप यहाँ पर इलास्टिक के लिए मेजरमेंट निकाल सकते हैं। चौबीस इंच पे मैंने इसे कटिंग किया है। इसे लगाना किस तरीके से है देखिए, आपको सबसे पहले इसका सेंटर मार्क कर लेना है। सेंटर में मार्किंग करने के बाद इस पट्टी को आपको अटैच करना है। सेंटर से बराबर करते हुए रख लेना है पट्टी को और यहाँ से सिलाई लगा देनी है।
आधा इंच का मार्जिन रखते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगाएँगे, देखिए इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पर पट्टी को अटैच कर दिया है और इसके बाद अब हमें क्या करना है, यहाँ पर पट्टी को अटैच करना है। ये देखिए एक सिलाई में ये पट्टी के ऊपर लगा रही हूँ, जिससे कि मार्जिन नीचे की तरफ चला जाएगा और आपको इलास्टिक लगाने में आसानी रहेगी। कॉर्नर पे एक सिलाई मैंने और लगा दी है। इसके बाद आपको पट्टी को फोल्ड कर लेना है। तो ये बहुत ही आसानी से देखिए ऊपर की तरफ फोल्ड हो जाएगी पट्टी। फोल्ड करते हुए एक सिलाई हमें ऊपर से फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पर भी सिलाई लगा दी है। अब इसके अंदर हमें सेफ्टी पिन की मदद से इलास्टिक को ऐड करना है। आधा इंच की चौड़ाई में मैंने सॉफ्ट वाला इलास्टिक लिया है। इसके अंदर सेफ्टी पिन के साथ हमें इलास्टिक को लगा लेना है। दोनों तरफ से बराबर करते हुए इलास्टिक को आपको देखिए इस तरह से यहाँ पर पक्का पक्का कर लेना है सिलाई लगाकर। दो तीन सिलाई आपको यहाँ पर लगा देनी है। थोड़ा सा आप इसे स्ट्रेच कर लीजिएगा। अब देखिए मैं कपड़े को यहाँ पर सिलाई लगाऊंगी तो दोनों तरफ से मैंने थोड़ा थोड़ा कपड़ा खोल लिया है। थोड़ी सी सिलाई आपको खोल लेनी है जिससे कि ये फिनिशिंग के साथ यहाँ पर लग जाएगी। अब इलास्टिक को आपको साइड कर लेना है और ये जो कपड़ा है दोनों पट्टियों को आपको साथ में सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरह से दोनों पट्टियों को पकड़ते हुए आपको सिलाई लगा देनी है और इसके बाद पट्टी को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है ऊपर से फिनिशिंग के साथ। ये देखिए इस तरह से पट्टी को अंदर की तरफ कर लेंगे और कॉर्नर पे एक सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। अब देखिए एक सिलाई मैं ऊपर की तरफ से लगा रही हूँ। इलास्टिक को खींचते हुए आपको एक सिलाई इस तरह से लगा लेनी है इसके ऊपर। इलास्टिक के ऊपर आपको पूरा सर्कल पे सिलाई लगा देनी है जिससे कि इलास्टिक अच्छे से सेट हो जाएगी। अब ऊपर वाली जो स्ट्रेप है इसे आपको पीछे की तरफ अटैच कर लेना है, तो हम इसे यहाँ पर रख लेंगे और दोनों तरफ से सिलाई लगाकर अच्छे से इसे पक्का कर लेंगे। तो देखिए दोनों तरफ की स्टेप मैंने अटैच कर दी है। तो फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।